जी का सब्जेक्ट है हिस्टोरियन craft. ये सिर्फ अभी मिरांडा हाउस और लेडी श्री राम में अवेलेबल है, बाकी किसी भी कॉलेज में नहीं है। तो उसका पेपर है हिस्टोरियन craft का। तो इसमें छः क्वेश्चन होते हैं, छः में से टोटल चार करने होते हैं। तो देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कि हिस्टोरिकल अवेयरनेस क्या होता है। हिस्टोरिकल अवेयरनेस होता है हिस्ट्री के बारे में पढ़ना, जो इससे हमें नॉलेज मिलेगी और पास वाली चीज़ों को हम दोबारा ना कर सकें। तो इसमें पहले हम हिस्ट्री, हिस्ट्री का एग्जांपल दे देंगे, फिर हिस्टोरिकल अवेयरनेस का एग्जांपल दे और डेफिनेशन दे देंगे। उसके बाद पॉपुलर नोशन होता है कि जो लोगों को पढ़ने में इंटरेस्ट देता हो और उसमें फैक्ट कम हो। और पॉपुलर नोशन में जो राइटर होता है वो एज अ लिविंग होता है कि उस टाइम पे जैसे कि वो इंसान ज़िंदा हो उसके अकॉर्डिंग वो स्टोरी टेलर लिखता है। जैसे महाभारत हो गई तो उसका अगर कोई भी लिखना चाहेगा तो उसको उसमें लिविंग होना ज़रूरी होता है उसके अकॉर्डिंग। इसमें फैक्ट वगैरह ज़रूरी नहीं होता पॉपुलर नोशन में, इसमें सिर्फ स्टोरी टेलर के रूप में काम करा जाता है और इसमें ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन नहीं करनी पड़ती, कम इन्वेस्टिगेशन करनी पड़ती है और फैक्ट बेस कम होता है और मोरल पे ज़्यादा आधारित होता है। और फिर जैसे सेकंड क्वेश्चन है हिस्टोरिकल अकाउंट्स में फैक्ट्स को कैसे किया जा सकता है। तो फैक्ट्स जो हैं, कोई भी फैक्ट हो उसके कोई भी फैक्ट हम बाई चांस मिलता है तो बहुत सारे हिस्टोरियंस पहले इकट्ठे होते हैं, तो उस फैक्ट को फिर कंक्लूड करते हैं, उस फैक्ट में ये हो सकता है, वो हो सकता है, फिर उस पर डिबेट चलती है। डिबेट चलने के बाद कोई भी कमीशन बैठाया जाता है, फिर उस कमीशन का जो भी रिपोर्ट होती है उसके स्टोर उसके अकॉर्डिंग ही हमारा हिस्टोरिकल फैक्ट्स डिसाइड होता है कि कैसे होगा, क्या होगा। तो ये काफ़ी लंबा प्रोसेस होता है। और थर्ड क्वेश्चन है कि स्कोप हिस्ट्री के क्या-क्या हो सकते हैं। जैसे हिस्टोरियन बहुत मेहनत करते हैं तो इसके बहुत सारे स्कोप होंगे, स्टडी के रूप में, रिसर्च के रूप में, और बहुत सारे हो सकते हैं। क्योंकि हमें हिस्ट्री के बारे में कुछ नहीं पता तो हिस्टोरियंस जो कहेंगे वो हमें मानना पड़ेगा। हिस्टोरियन ही अल्टीमेट इसकी पावर होती है हिस्टोरियंस के पास की कि हिस्ट्री क्या थी और उसका क्या उस वक्त क्या वैल्यू थी। और हिस्टोरियन का फोर्थ क्वेश्चन है हिस्ट्री में, हिस्ट्री के सोर्स में हमें बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंड करना पड़ता है, खुद सोचना पड़ता है फैक्ट को इकट्ठा करके कि इसमें क्या हुआ होगा, कब हुआ होगा। ये सारे के सारे बहुत सारे हिडन पार्ट्स होते हैं, उनको बाद में कंक्लूड करना और उस इस पर भी काफ़ी लंबा डिबेट चलता है। और फिर है प्राइमरी सोर्स। प्राइमरी सोर्स जो होता है वो होता है किसी के अकाउंट्स या कोई लेटर या फिर कोई भी written evidence, that is primary source. तो प्राइमरी सोर्स के बहुत सारे पॉजिटिव थिंकिंग्स होते हैं और नेगेटिव थिंकिंग्स होते हैं। पॉजिटिव होगा कि ये रिटर्न है तो अल्टीमेट किसी इंसान ने लिखा होगा तो इस पर हम यकीन कर सकते हैं कि हाँ ये रिटर्न है, हम समझ गए। तो इसमें भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है कि हम उसका लिखा हुआ कभी कभार समझ नहीं पाते या कुछ पार्ट डिस्ट्रॉय हो जाते हैं।
या फिर किसने लिखा होगा, कब लिखा होगा, ये इसके क्या मेजर्स हो सकते हैं, पॉलिटिकल हो सकते हैं या कन्फ्लिक्ट के हिसाब से लिखे होंगे। इसमें कोई भी पर्टिकुलर फैक्ट नहीं होता, इसमें थोड़ा कम फैक्ट होता है, इसलिए हमें बहुत ज़्यादा देखना पड़ता है लिखने वाले का मोटिव क्या था, वो अपर क्लास से था या लोअर क्लास कास्ट से था या फिर क्या था, कैसे था। तो थोड़ा बहुत दिमाग खुद भी लगाना पड़ता है। रिटर्न है तो पढ़ सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, पर उसको बाद में कंक्लूड करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। और फिर नीचे वाला क्वेश्चन है, प्राइमरी सोर्स जो है वो स्टोरी का नैरेटिव कैसे हो सकता है, क्योंकि बहुत सारे रिटर्न एविडेंस मिलते हैं तो नैरेटिव के फॉर्म पे ही मिलते हैं, क्योंकि पहले ज़माने में क्या था कि ज़्यादा डेट वगैरह मेंशन नहीं की जाती थी, इसलिए narrative as a story story मिलती है तो स्टोरीज के हिसाब से लिखा जाता है।